Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्रिप्टो मार्केट के बारे में, क्या कुछ क्रिप्टो मार्केट का हाल चल रहा है, और बात करेंगे shiba inu के बारे में, क्या कुछ shiba inu को लेकर अपडेट्स आ रही हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी को very good morning, I hope आप सब अच्छे होंगे। आज संडे मॉर्निंग है और अगर आज हम संडे मॉर्निंग को क्रिप्टो मार्केट का हाल देखें तो क्रिप्टो मार्केट की सिचुएशन स्टेबल वाली सिचुएशन जो है हमको देखने को मिल रही है। अब स्टेबल वाली सिचुएशन अगर आप देखेंगे पिछले अड़तालीस आवर से, दो दिन से अगर आप देखेंगे, बिटकॉइन के जो प्राइस है थर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर पे गए थे, लेकिन उसके बाद फोर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड पे ट्रेड किया पूरा एक दिन। उसके बाद कल अगर आप देखेंगे फ्लक्चुएशंस forty thousand five hundred six hundred पे पहुंच गए थे। आज भी बिटकॉइन उसी प्राइस पे स्टेबल है। तो बिटकॉइन जब स्टेबल रहता है किसी प्राइस पे, या तो वहाँ से मार्केट फिर आपको अच्छा बाउंस बैक करता हुआ दिखता है, जहाँ तक मोस्टली चांसेस हैं। अगर आप देखें यहाँ से बिटकॉइन अगर ये प्राइस दो दिन से स्टेबल है फोर्टी थाउजेंड डॉलर पे, तो यहाँ से एक बाउंस बैक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बिटकॉइन यहाँ से आपको forty three forty four thousand dollar के लेवल्स दिखा सकता है। और अगर हम यहाँ पे बिटकॉइन की परफॉर्मेंस देखें पिछले ट्वेंटी फोर आवर में कितना प्राइस रहा है, तो बिटकॉइन ना तो फोर्टी थाउजेंड डॉलर से नीचे गया है और ना ही फोर्टी थाउजेंड डॉलर से ऊपर। फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का हाई बनाया और फोर्टी थाउजेंड का जो है लो भी बनाया है। ये करंट प्राइस चल रहे हैं इस टाइम पे, हल्का सा डाउन में है बिटकॉइन। और जहाँ जहाँ तक हमने ऐसी सिचुएशंस देखी हैं बिटकॉइन की, उसके बाद बिटकॉइन ने काफ़ी अच्छा मूव करके दिखाया। तो यहाँ से अगर आप चार्ट देखेंगे, ये जो चार्ट रहा है वन डे का, तो फोर्टी थाउजेंड डॉलर के लेवल पे ही बिटकॉइन बना हुआ है, इससे ज़्यादा कोई फ्लक्चुएशंस नहीं आ रहे हैं। इस तरह का कुछ चार्ट जो है बिटकॉइन ने यहाँ पे क्रिएट किया है, बनाया है। तो यहाँ से पूरे एक्सपेक्टेशंस हैं कि बिट बिटकॉइन आपको आज या कल तक एक बाउंस बैक भी दिखा सकता है, क्योंकि मार्केट के अंदर जो चीज़ें होती हैं आपको पता है इवनिंग में ही होती हैं। और यहाँ पे इवनिंग तक का वेट करें, ठीक है, इवनिंग या नाइट तक का वेट करें, और बिटकॉइन से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आगे जो अपडेट रहेगा बिटकॉइन को लेके, इथीरियम को लेके, हम आपके साथ टेलीग्राम पे भी शेयर करते रहेंगे। तो टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन ज़रूर कर लेना। इसके बाद इथीरियम का प्राइस देखें तो थ्री थाउजेंड डॉलर पे इथीरियम भी स्टेबल है। अगर आप देखेंगे थ्री थाउजेंड डॉलर पे ही बना हुआ है इथीरियम भी, और बिटकॉइन के साथ साथ इथीरियम भी चलता है, ठीक है। सभी करेंसीज चलती हैं। बिटकॉइन अगर अच्छा मूव करेगा तो सभी अल्ट कॉइन्स के अंदर भी अच्छी मूवमेंट आएगी। अगर आप Binance कॉइन को देखेंगे फोर हंड्रेड फिफ्टीन डॉलर पे ट्रेड कर रहा है। एक्स आर पी देखेंगे तो एक्स आर पी भी ज़ीरो पॉइंट सेवन डॉलर पे जो है ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे। और जो प्राइस अगर आप देखेंगे वन परसेंट पूरा डाउन है। सोलाना अगर देखेंगे काफ़ी अच्छे प्राइस पे, ये भी स्टेबल हो गई है अगर आप देखेंगे। आ, ये प्राइस कल सोलाना के थे और सोलाना भी वन ज़ीरो वन पे स्टेबल है। और टेरा इस टाइम पे अपने लो लेवल पे आ चुकी है। अगर आप देखें इक्यासी डॉलर का लो बना लिया है।
तो टेरा इससे भी नीचे गई है और अच्छा खासा लो बनाया है। और अगर आप टेरा में एंट्री लेना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो एक अच्छा यहाँ पे हो सकता है, और अगर आप और वेट करना चाहते हैं तो और भी वेट कर सकते हैं, ठीक है। एवलांच आपको वैसे ही अब सेवेंटी सेवन डॉलर पे मिल रही है। डॉज कॉइन भी यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट वन फोर पे चल रहा है, टू परसेंट डाउन के साथ। तो डॉज कॉइन इलेवन नंबर पे बना हुआ है, ग्यारह नंबर की सबसे बड़ी cryptocurrency, nineteen billion dollar market cap के साथ। और अगर हम shiba inu को देखें तो shiba inu का प्राइस पच्चीस की सीरीज पे है, fourteen billion dollar market cap के साथ। तो shiba inu का देख लेते हैं क्या कुछ shiba inu ने किया है वन डे के अंदर। तो shiba inu का अगर हम देखें प्राइस यहाँ पे zero point zero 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 twenty five fifty eight का प्राइस चल रहा है और सत्रह लाख आठ हज़ार लोगों की नज़र में पहुँच चुका है shiba Inu. One point one percent red में चल रहा है। हाई देखेंगे ट्वेंटी फाइव नाइन्टी वन का हाई देखा है, ट्वेंटी फाइव फोर्टी टू का लो देखा है। ये ट्वेंटी फाइव की सीरीज़ पे ही प्राइस स्टेबल है shiba inu के भी। और shiba inu का अगर हम चार्ट देखें तो यही चार्ट जिससे बिटकॉइन का है, सभी करेंसीज का कुछ इस तरह का चार्ट है, देखेंगे तो यही प्राइस चल रहा है, ट्वेंटी फाइव में ही बना हुआ है। और ये जो प्राइस आप देख रहे हैं ट्वेंटी फाइव की सीरीज़ का ही है, ना तो उससे नीचे गया है ना ही उससे ऊपर गया है। अगर आप यहाँ पे कुछ ट्रेडिंग वॉल्यूम देखें तो ट्वेंटी फाइव परसेंट रेड में चल रही है ट्रेडिंग वॉल्यूम। तो ये कुछ करंट हाल है आज क्रिप्टो मार्केट और shiba inu का। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे, when Shibarium launches it will benefit every platform. तो शिबेरियम अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है, लेयर टू सॉल्यूशन, और benefit every platform and invite incredible innovation surrounding Shiba Inu. तो यहाँ पे इनोवेशन भी जो है देखने को मिलेगा, इनक्रेडिबल इनोवेशन। तो बिल्कुल शिबेरियम एक बहुत ज़रूरी और एक बहुत मेजर इवेंट कहेंगे हम shiba inu के लिए, और shiba inu को कहीं आगे लेके जा सकता है शिबेरियम। तो ये कुछ चौबीस आवर के वॉल्यूम्स आए हैं shib, लीश और बॉन के अंदर। तो बिल्कुल चौबीस आवर के वॉल्यूम्स देखना भी बहुत ज़रूरी है। shiba inu के अंदर देखें तो ज़्यादा वॉल्यूम नहीं आ रहा है इस टाइम पे, माइनस फिफ्टी वन परसेंट है और पच्चीस परसेंट लीश के अंदर आया है, एक सौ बासठ परसेंट बोन के अंदर वॉल्यूम आया। तो काफ़ी अच्छे वॉल्यूम्स लीश और बोन में भी आ रहे हैं shiba inu के जो इकोसिस्टम के टोकन्स हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे वेल्स के पास कितनी ज़्यादा बड़े लेवल पे होल्डिंग्स हैं और कौन कौन से कॉइन्स हैं जो बड़े लेवल पे होल्ड किए हुए हैं वेल्स ने। तो अगर आप इसके अंदर देखेंगे यहाँ पे यू एस डी सी है, यू एस डी टी है, shiba inu थर्ड नंबर पे सबसे ज़्यादा। ये दो स्टेबल कॉइन्स हैं लेकिन shiba inu की होल्डिंग सबसे ज़्यादा है वेल्स के पास। इसके बाद एफ टी एक्स टोकन भी है इस लिस्ट में। इसके बाद डब्ल्यू बी टी सी भी है, बेस्ट भी है, मैटिक भी है, माना भी है, लिंक भी है, ओके बी भी है। तो shiba inu की होल्डिंग सबसे बड़े लेवल पे वेल्स के पास इस टाइम पे है। तो पिछले चौबीस घंटे के अंदर shiba inu की बर्निंग का अगर नंबर देखें, ये जो नंबर देखने को मिल रहा है वो इक्कीस मिलियन का देखने को मिल रहा है। फिर से लो लेवल हमको देखने को मिला है और इस बार जो बर्न हुए हैं shiba inu पिछले चौबीस आवर में इक्कीस मिलियन shiba inu जा चुके हैं सर्कुलेशन से बाहर।
तो बिल्कुल यहाँ पे बिट स्टैम्प से पूछना स्टार्ट कर दिया है शिबा आर्मी ने और बिट स्टैम्प को टारगेट किया जा रहा है और करना भी चाहिए क्योंकि सोलह दिसंबर वो डेट थी, सोलह दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन, जब इन्होंने अनाउंस किया था कि shiba inu को लिस्ट करेंगे। लेकिन तीन चार दिन बाद ट्वेंटी ट्वेंटी वन दिसंबर के अराउंड इन्होंने अपडेट किया कि नए साल के अंदर हम shiba inu को लिस्ट करेंगे अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। लेकिन नया साल भी आ गया और यहाँ पे फोर मंथ्स में भी फोर्थ फोर्थ मंथ में भी हम आ चुके हैं, लेकिन यहाँ पे अभी लिस्टिंग का कोई अपडेट बिट स्टैम्प की तरफ से नहीं आया। तो क्या बिट स्टैम्प रॉबिन हुड के नक्शे कदम पे चल रहा है? मतलब रॉबिन हुड ने तो बिना प्रॉमिस नहीं किया था, फिर भी इतना डिले किया रॉबिन हुड ने, ये प्रॉमिस करके भी डिले कर रहे हैं, तो क्या कुछ रीज़न है, इनको अपडेट करके बताना चाहिए। और आप भी बिट स्टैम्प को टैग कर सकते हैं। तो बिट स्टैम्प की लिस्टिंग अभी बाकी है shiba inu की, और ये कभी भी लिस्टिंग हो सकती है और कभी भी बिट स्टैम्प भी अब लिस्ट कर सकता है जिस तरह से बिट स्टैम्प को टारगेट किया जा रहा है। तो इसका अपडेट हमने आपको दे दिया है। Top whale buy two twenty three billion Shiba Inu coins और now hold one point sixteen trillion SHIB. अब तक अगर आप देखें पिछले वन वीक के अंदर पिछले वन वीक के अंदर यहाँ पे दो ट्रिलियन shiba inu coins की बाइंग हो चुकी है और ये तीन चार वेल्स ने ही बाइंग की है। तो अब तक इन वेल्स ने, ये जो तीन चार वेल्स हैं, अगर आप देखें तीन या चार वेल्स ही हैं जिन्होंने ये दो trillion Shiba Inu coins buying किए हैं और बड़े बड़े लेवल पे ट्रांजैक्शंस किए हैं, दो तीन ट्रांजैक्शन हर वेल ने किए हैं और जो नंबर पहुंच चुका है वो टू ट्रिलियन तक पहुंच चुका है और पिछले वन वीक के अंदर इतनी बड़ी बाइंग कर लिया है इन तीन चार वेल्स ने। अभी तो बहुत सारी वेल्स हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बाइंग होती हुई वन वीक के अंदर shiba inu की। तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे can Shiba Inu reach zero point zero one dollar by twenty twenty three, ये वाला जो प्राइस है ना, ये आजकल सबका टारगेट बन चुका है और shiba inu को इस प्राइस पे देखना चाहते हैं सभी, shiba inu के होल्डर हो, शिबा आर्मी हो, पूरी टीम हो, वेल्स हो, सबका एक ही टारगेट है कि shiba inu को इस प्राइस तक लेके जाना है। Shiba Inu historic twenty twenty one was the result of crypto market dynamics and increase visibility. तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में क्या रिटर्न्स दिए हैं आपको पता है। इसके अलावा a number of catalyst including the expected launch of layer two blockchain Shibarium have holder excited about SHIB future. तो बिल्कुल शिबेरियम को लेके एक्साइटमेंट कहीं ज़्यादा है और जब ये शिबेरियम को रिलीज़ करेंगे उस दिन भी हम पंप एक्सपेक्ट कर सकते हैं shiba inu से, क्योंकि शिबेरियम एक बहुत मेन इवेंट हम कह सकते हैं shiba inu का और यही एक सबसे बड़ा रीज़न है कि शिबेरियम जब लॉन्च होगा तब भी हमको एक बड़ा पंप देखने को जहां तक चांसेस हैं मिल सकते हैं, क्योंकि अपने आप में एक layer two solution Shiba Inu के लिए एक बहुत बड़ी चीज़ है। तो सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी वन के आप रिटर्न्स देखेंगे तो shiba inu ने जो रिटर्न्स दिए आप देख सकते हैं, Shiba Inu rallied रफली फोर्टी सिक्स देखेंगे तो कितना ज़्यादा बड़ा नंबर है कैलकुलेट अगर आप करेंगे इन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, और another forty five thousand gain in the cards. तो यहाँ पे अगर हम देखें ये वाला प्राइस अगर हिट करता है तो काफ़ी अच्छा लेवल होगा shiba inu का। तो बिल्कुल shiba inu ने अब तक डेढ़ साल में या ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो रिटर्न्स दिए हैं बिल्कुल वो शायद फिर से रिपीट ना हो। मैं ये नहीं कह रहा कि रिपीट रिपीट हो भी सकते हैं और रिपीट नहीं भी हो सकते, लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी रिपीट होता है उतना भी बहुत है, क्योंकि shiba inu के रिटर्न्स इतने ज़्यादा हैं, उसमें से अगर थोड़ा सा भी देता है, पिछले साल जो रिटर्न दिया उसमें से थोड़ा सा भी अगर देता है तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स हो सकते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दें, जो ये जो प्राइस है आप देख रहे हैं, ये प्राइस बहुत कम लग रहा होगा लोगों को कि यहाँ पे सिर्फ अगर आप देखेंगे तीन ज़ीरो किल करेगा, लेकिन ये तीन ज़ीरो कितनी बड़ी होंगी अगर आप ये कैलकुलेट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कितनी बड़ी होने वाली है ये तीन ज़ीरो जो यहाँ पे किल करेगा shiba inu. तो अगर shiba inu को ये ये जो प्राइस टारगेट है ये हिट करना है तो shiba inu को अभी जो प्राइस चल रहे हैं, जो चार ज़ीरो shiba inu ले के shiba inu के प्राइस में आ रही हैं और ट्वेंटी की सीरीज चल रही है, ट्वेंटी फाइव पे चल रहा है, तो वहाँ से shiba inu को फोर्टी फाइव थाउजेंड परसेंट का इंक्रीज चाहिए और तब इस लेवल पे जाके shiba inu पहुंचेगा। और फोर्टी फाइव थाउजेंड परसेंट का रिटर्न एक नॉर्मल रिटर्न नहीं होता, एक बहुत बेहतरीन रिटर्न कहूँगा। अगर इस साल ये इस टारगेट को भी हिट कर लेता है तो काफ़ी अच्छा टारगेट होगा। एक रुपया भी फिर दूर नहीं है shiba inu से, एक रुपये तक भी जा सकता है अगर ये टारगेट हिट कर लेता है तो, ठीक है, क्योंकि एक बहुत बड़ा रिटर्न है फोर्टी फाइव थाउजेंड परसेंट का। अगर इसमें से आधा भी दे देता है, अगर zero point zero double zero one वाला प्राइस भी हिट कर लेता है तो वो भी बहुत अच्छा होगा, ठीक है। एक या दो ज़ीरो अगर किल हो जाती हैं अभी इस प्राइस में से तो वो काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको दे सकती है। तो इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है और होल्ड करने की ज़रूरत है shiba inu को, और वेट करने की ज़रूरत है शिबेरियम का, बर्न पोर्टल का, जिस तरह की चीज़ें हैं, shiba inu games है, इन सब चीज़ों का अगर आप वेट करेंगे तो डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। अगर वेट ही नहीं करोगे, जल्दबाजी करोगे तो फिर आप कहीं ना कहीं गलती करोगे और अपना ही लॉस बुक करोगे, ठीक है। वो चीज़ आपको नहीं करनी है। बाकी आप अच्छे से रिसर्च करें shiba inu पे, तब आप जो है अपना डिसीज़न लेके आपको होल्ड करना है या जो सेल करना है वो सब डिसीज़न आपका है। लेकिन यहाँ पे ये टारगेट अगर हिट करना है तो इतना रिटर्न देना पड़ेगा shiba inu को, इतने percent, forty five thousand percent का जो इंक्रीज है वो दिखाना पड़ेगा। तो बिल्कुल डेविड गोक्स्टीन का एक ट्वीट हमने आपको दिखाया था जिसमें इन्होंने कहा था कि zero point zero zero one वाला जो प्राइस है shiba inu हिट कर सकता है। एक और ट्वीट आया, I stated Shib could hit zero point double zero one and I personally would be fine with it. अगर shiba inu ये वाला प्राइस भी हिट कर लेता है तो I am fine, ये भी प्राइस अच्छा टारगेट है, इसको भी हिट कर सकता है, इनका कहने का मतलब ये है। तो अगर ये वाला प्राइस भी हिट करता है या ये वाला भी करता है तो दोनों प्राइस टारगेट अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको दोनों ही प्राइस टारगेट पे मिल जाएगा, ठीक है, चाहे ये वाला हिट कर ले चाहे ये वाला हिट कर ले।
और देखना ज़रूरी है कि shiba inu इस साल किस प्राइस टारगेट को हिट करता है। और आप सबको भी वेट करना पड़ेगा shiba inu के सभी प्रोजेक्ट्स जो जो आ रहे हैं, शिबेरियम है, shib बर्न पोर्टल है, उन सब चीज़ों का। तो करंट होल्डर स्टेटस देखें हम shiba inu का, ये आप देख सकते हो ग्यारह लाख इकतीस हज़ार है और यहाँ पे स्टेबल हैं। कल भी जो है ग्यारह लाख इकतीस हज़ार का ही नंबर हमको देखने को मिल रहा था। तो ये कुछ प्राइस, ये कुछ होल्डर shiba inu के इस टाइम पे चल रहे हैं। तो आगे shiba inu के इंडियन रुपीज़ के चार्ट पे ट्वेंटी की सीरीज चल रही है, वन आवर का चार्ट है, एक फ्लक्चुएशन ऊपर का जाता हुआ दिख रहा है मेरे को, एक फ्लक्चुएशन, लेकिन ट्वेंटी पे ही चल रहे हैं shiba inu के प्राइस इंडियन रुपीज़ में। वन डे का आप देखेंगे ट्वेंटी नाइनटीन आया, वन वीक का अगर आप देखेंगे सेवनटीन ट्वेंटी थ्री जो रॉबिनहुड लिस्टिंग का इम्पैक्ट पड़ा। तो ये कुछ चीज़ें shiba inu को लेके चल रही हैं। I hope इस वीडियो में आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे। आपका कोई क्वेश्चन, कोई सवाल है पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में Twitter का लिंक है, वहाँ फॉलो नहीं किया तो आप वहाँ फॉलो कर सकते हैं, जो भी अपडेट रहता है वहाँ भी आपको मिलता रहता है। और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ भी आपको अपडेट्स मिलते रहते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना और किसी भी क्रिप्टो या shiba inu में इन्वेस्ट करने से पहले खुद से रिसर्च कर लेना, वो बेहद ज़रूरी होती है। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।